हेलो एवरीवन, हम लोग आज क्वेश्चन नंबर आठ के आगे से सॉल्व करेंगे relation and functions chapter one class twelfth. तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, question number eight. Let A and B be two sets so that f defined from A cross B to B cross A. हमारे पास एक फंक्शन दिया हुआ है, ठीक है, जो कि डिफाइंड कहाँ से है, ए क्रॉस बी से बी क्रॉस ए, यानी कि कार्टेशियन प्रोडक्ट जो है वो क्या है हमारे पास, डोमेन एंड कोडोमेन है। ये हमारे पास डोमेन हुआ और ये हुआ हमारे पास कोडोमेन, ये देख रखा है, ठीक है। Such that f of a b is equal to b a, such that f of a comma b is equal to b comma a. अब ये बताना है कि ये बाइजेक्टिव है कि नहीं, यानी कि वन वन एंड ऑन टू है कि नहीं। तो पहले तो एक तरीके से ऐसे कर लेते हैं कि हम कोई दो सेट्स ले लेते हैं, जैसे ए ले लिया, ए सेट को मान लेते हैं कि ए बी सी होगा हमारे पास, क्योंकि उसने सेट के बारे में ऐसा कोई इन्फॉर्मेशन दे के नहीं रखा है, तो हम कुछ भी सेट ले लेते हैं और इसमें हम वन टू ले लेते हैं। तो जब हम लोग यहाँ से ए क्रॉस बी निकालेंगे तो ए क्रॉस बी क्या होता है हमारे पास, ordered pair A B such that पहला वाला जो ऑर्डर्ड पेयर का पहला वाला एलिमेंट फर्स्ट सेट से आएगा, दूसरा वाला दूसरे सेट से आएगा। Eleventh class A comma one comma A comma two B comma one comma B comma two C comma one comma C comma C comma two, ये हो जाएगा हमारे पास A cross B. And what is what about B cross A? B cross A जो होगा हमारे पास वो हो जाएगा one comma A one comma B one comma C two comma A two comma B two comma C, ये हो जाएगा हमारे पास। अब यहाँ से ए क्रॉस बी, पहला वाला हमारे पास डोमेन जो है वो ए क्रॉस बी है, तो सारे एलिमेंट्स लिख देते हैं, ठीक है, और दूसरा वाला जो है वो बी क्रॉस ए है हमारे पास। A one A two B one B two A comma one A comma two B comma one B comma two C comma one C comma two. अच्छा, यहाँ पे क्या है, one A one comma A one comma B one comma C two comma A two comma B two comma C. ये हमारे पास डोमेन हो गया, ये कोडोमेन हो गया। इनके बीच में एक फंक्शन इस तरीके से डिफाइंड है कि f of a b is equal to क्या देता है हमारे पास, f of a b is equal to क्या हो जाएगा हमारे पास, बी कॉमा ए। तो अगर मान लेते हैं कि हम ए वन का पता करना चाहते हैं कि एफ ऑफ ए वन कितना होगा, ए कॉमा वन कितना होगा हमारे पास, तो ये कितना हो जाएगा, वन कॉमा ए हो जाएगा, ठीक है। यानी कि ये किससे मिल जाएगा हमारे पास, ये मिल जाएगा हमारे पास पहले वाले से, ठीक है। फिर ए कॉमा टू किससे मिलेगा, टू कॉमा ए से। बी कॉमा वन किससे मिलेगा, वन कॉमा बी से। बी कॉमा टू किससे मिलेगा हमारे पास, टू कॉमा बी से, ठीक है। सी कॉमा वन किससे मिलेगा, वन कॉमा सी से। और सी कॉमा टू किससे मिलेगा हमारे पास, टू कॉमा सी से, ठीक है। तो यहाँ से देखा जाए तो ये क्या दिख रहा है फंक्शन हमें, ये फंक्शन हमें क्या दिख रहा है, वन वन दिख रहा है, ठीक है। सीधा सीधा ये हमारे पास वन वन दिख रहा है, ओके। अच्छा, अगर देखा जाए तो ये ऑन टू भी है हमारे पास, अगर फिगर से देखा जाए तो ये one one and one two दोनों दिख रहा है हमें, ये वन वन भी है हमारे पास, one one and on to भी है हमारे पास, यानी कि ये क्या होगा हमारे पास, एक बाइजेक्टिव फंक्शन हो जाएगा, बाइजेक्टिव फंक्शन हो जाएगा। वन वन क्यों है, क्योंकि एक का एक ही प्री इमेज है हमारे पास, और ऑन टू क्यों है, क्योंकि यहाँ पे कुछ हमारे पास बचा नहीं है, बचा नहीं यानी कि कोडोमेन और रेंज जो होगा दोनों बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो एक तो ये तरीका है। दूसरा हम लोग अगर वन वन वाला तरीका जो हम लोग पहले पढ़ते आ रहे हैं उस तरीके से अगर करें तो हम लोग ऐसे कर सकते हैं कि f of A one comma B one is equal to f of A two comma B two, इस तरीके से आएगा हमारे पास, ठीक है। अब A one comma B one क्या हो जाएगा हमारे पास, B one comma A one, F के अंदर डालेंगे तो उसका उल्टा करके देगा, इज इक्वल टू यहाँ से क्या आ जाएगा हमारे पास B two comma A two. अब इलेवेंथ क्लास से दो ऑर्डर्ड पेयर बराबर कब होते हैं हमारे पास, दो ऑर्डर्ड पेयर बराबर होते हैं जब हमारे पास ये ऑर्डर्ड पेयर के पहला एलिमेंट इसके पहले एलिमेंट के बराबर हो जाए, दूसरा एलिमेंट इसके एलिमेंट के बराबर हो जाए। तो हमारे पास यहाँ से क्या आ गया, B one equal to B two आ गया, ठीक है, और A one equal to A two आ गया हमारे पास, ठीक है। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं फिर कि A one comma B one is equal to what, A two comma B two. क्यों लिख सकते हैं हम, लिखने का सेंस क्या बनता है हमारे पास कि अब हम इसको ऐसे तो लिख ही सकते हैं ना, रीज़न ये है कि ए वन ए टू के बराबर है और बी वन बी टू के बराबर है, तो ये दोनों ऑर्डर्ड पेयर्स जो होंगे वो भी बराबर होंगे। अब हम लोग शुरुआत कहाँ से किए थे, शुरुआत यहीं से किए थे, यहाँ से ए वन बी वन, और वहीं पे पहुँच गए हम लोग, तो ये क्या कह देंगे हम लोग, वन वन फंक्शन है, ठीक है, ये वन वन फंक्शन है हमारे पास। और हर एक ए बी के लिए हम लोग ऐसा ले सकते हैं कि for every, for every B comma A, B comma A belonging to codomain, belonging to, uh, codomain मतलब दूसरे वाले सेट से, belonging to codomain, codomain there exist, there exist, there exist a A comma B, A comma B belonging to domain such that, such that क्या हो जाएगा हमारे पास, एफ ऑफ, अ, ए बी जो हो जाएगा वो किसके बराबर हो जाएगा हमारे पास, बी ए के बराबर। तो हर एक बी ए के लिए मतलब यहाँ पे एक ए बी अवेलेबल है हमारे पास, तो क्या हो जाएगा हमारे पास, ये ऑन टू फंक्शन हो जाएगा। तो हमारे पास वन वन भी हो गया, ऑन टू भी हो गया, दोनों तरीके से हमने दिखा दिया, ठीक है। ओके, नेक्स्ट वन करते हैं।
नेक्स्ट हमारे पास if f, let f defined from n to n, natural number से नेचुरल नंबर में डिफाइंड है, be defined by fn is equal to n plus 1 by 2 if n is odd and n by 2 if n is even for all n belongs to n, state whether the f is bijective। ठीक है, अब हमारे पास जो फंक्शन दे के रखा है, फंक्शन दे के रखा है वो क्या है, f defined from कहाँ से कहाँ तक है हमारे पास, n से लेके n तक, एंड एफ एन है क्या हमारे पास, f n is equal to n plus one by two, n plus one by two, n is odd, ठीक है, and n by two if n is even, ठीक है। तो अब यहाँ से देखा जाए तो यहाँ से एक चीज़ हम लोग गौर कर सकते हैं, ठीक है, कि एफ ऑफ वन पे और एफ ऑफ टू पे जो वैल्यू होगा ना वो बराबर है हमारे पास। एफ ऑफ वन पे वैल्यू क्या होगा, वो एन इज़ ऑड, एन हमारे पास ऑड है तो ऑड होगा तो कितना हो जाएगा, one plus one by two, value कितना आ जाएगा हमारे पास, वन आ जाएगा, ठीक है। और एफ ऑफ टू पे वैल्यू कितना आएगा, टू इवन हमारे पास, तो यहाँ से आएगा तो two by two is equal to कितना हो जाएगा हमारे पास, वन हो जाएगा। अब सिंस ये डिस्क्रीट पॉइंट्स है ना, ये डिस्क्रीट पॉइंट्स हैं तो इनका ग्राफ वगैरह बना के सॉल्व नहीं किया जा सकता, इनको इसी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो एफ ऑफ वन पे भी वन मिल रहा है, एफ ऑफ टू पे भी वन मिल रहा है हमें, तो f of one equal to f of two, but, but one is not equal to two, one is not equal to two, ठीक है। तो क्या हो जाएगा हमारे पास, ये मैनी वन हो जाएगा, मैनी वन फंक्शन। अगर ये दोनों बराबर होता तो फिर ठीक होता, वन वन हो जाता हमारे पास, ठीक है। अब बात करते हैं ऑन टू की, ठीक है, कि ऑन टू क्या होगा हमारे पास। तो ये हमारे पास पहला सेट है, ये हमारे पास दूसरा सेट है, तो ये एन है हमारे पास और ये भी क्या है, एन है। अब नेचुरल नंबर्स हैं हमारे पास दोनों साइड में, ठीक है, इधर साइड में भी नेचुरल नंबर, इधर साइड में भी नेचुरल नंबर। तो हमारे पास नेचुरल नंबर क्या हो सकते हैं, या तो ऑड होंगे, ठीक है, या फिर क्या होंगे, इवन होंगे, ठीक है। तो हम देखते हैं कि क्या हर एक इवन के लिए, ऑड के लिए, for every, for every odd number, odd number belonging to codomain, codomain देख लेते हैं। ऑड नंबर को हम मान लेते हैं ये ऑड नंबर जो है वो किसके बराबर है हमारे पास, something two R plus one के बराबर है, ठीक है, for R belonging to N. R का वैल्यू मतलब नेचुरल नंबर लेंगे हम लोग तो जितने सारे हैं वो सारे के सारे आ जाएंगे हमारे पास, ठीक है। अच्छा, ये आर का वैल्यू हम लोग नेचुरल नंबर लेंगे, जीरो नहीं लेंगे क्योंकि वन और टू पे वो हमारे पास पहले से आ चुका है, ठीक है? तो, अ, for every two R plus one. अब हमारे पास ये ऑड नंबर वाला जो पार्ट है, तो ऑड जो है हमारे पास वो यहीं से दिख रहा है, यही वाला पार्ट से। तो N plus one by two किसके बराबर हो जाएगा हमारे पास, N plus one by two two R plus one के बराबर हो जाएगा। N plus one by two is equal to what, two R plus one. तो हमारे पास एन का वैल्यू कितना आ जाएगा, एन का वैल्यू आ जाएगा four R plus two minus one, four R plus one, four R plus one. तो for every odd number this one belonging to codomain, ठीक है ना, ये हमारे पास कैलकुलेशन था, there exist, There exist a n is equal to four r plus one in domain, in domain such that, such that क्या लिखेंगे हम लोग, f of four r plus one. अब फोर आर प्लस वन क्या होगा, एक ऑड नंबर होगा। अगर ऑड नंबर है तो हमारे पास डेफिनेशन कौन सा लागू होगा, डेफिनेशन हमारे पास ऑड नंबर वाला लागू होगा, that is this one, n plus one by two. Okay, n plus one by two यानी कि four r plus one plus one divide by कितना, टू, तो कितना हो जाएगा हमारे पास ये this one is be two r plus one. ठीक है, यानी कि एक ऑड नंबर जो होगा वो ऑड नंबर से कनेक्टेड होगा हमारे पास। ऑड नंबर जो होगा हमारे पास वो किससे कनेक्टेड होगा, ऑड नंबर से कनेक्टेड होगा। तो देयर एग्जिस्ट, ये हमारे पास एग्जिस्ट कर रहा है, इसका मतलब कि ऐसा कुछ हुआ कि कोई भी एक ऑड नंबर होगा हमारे पास इधर, अगर कोई भी एक ऑड नंबर हुआ हमारे पास, ठीक है, इस साइड में कोई भी ऑड नंबर इस टाइप का हुआ तो वो किस टाइप के नंबर से जुड़ेगा, किस टाइप के नंबर से जुड़ेगा, वो इसी टाइप के नंबर से जुड़ेगा, टू आर प्लस वन टाइप के नंबर से क्या करेगा, जुड़ेगा। ठीक है, ओके, थ्री, एक minute, let me be sure, two r plus one आएगा या sorry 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 four r plus one आ रहा है ना हमारे पास, four are plus one, sorry ये फोर आर प्लस वन होगा। हम्म, तो टू आर प्लस वन का टाइप का जो नंबर होगा वो किससे जुड़ेगा हमारे पास, four r plus one type के नंबर से जुड़ेगा। जैसे ठीक है, हम लोग मान लेते हैं थ्री लेते हैं तो आर का वैल्यू कितना लेना पड़ेगा हमें, वन लेने पे थ्री हो जाएगा, आर का वैल्यू वन लेने पे हमारे पास ये वाला नंबर जो होगा वो कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। आर का वैल्यू वन लेंगे तो हमारे पास इधर से कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। यानी कि फाइव जो होगा, फाइव जो होगा वो किससे जुड़ेगा हमारे पास, थ्री से जुड़ेगा। ठीक है, अब आर का वैल्यू वन लिया तो हमारे पास फाइव आया, आर का वैल्यू टू लेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास, आर का वैल्यू टू लिया तो नाइन आ जाएगा। तो नाइन किससे जुड़ रहा होगा हमारे पास, नाइन किससे जुड़ेगा, नाइन जुड़ेगा हमारे पास टू फोर फाइव से जुड़ेगा हमारे पास, नाइन फाइव से जुड़ेगा। इस तरीके से, यानी कि हर एक two r plus one type के नंबर्स के लिए यहाँ पे एक four r plus one number जो होगा वो अवेलेबल होगा। ठीक है, तो अभी तो हमने किसके किया, ऑड नंबर के लिए, तो हमने बोला कि यहाँ पे दो तरीके के नंबर होंगे, या तो ऑड होंगे या फिर क्या होंगे, इवन होंगे। अब देखते हैं कि इवन नंबर के लिए यहाँ पे कोई अवेलेबल है क्या। तो फॉर एवरी, ऐसे लिखेंगे, for every two r, two r belonging to codomain, मतलब कि टू आर टाइप के नंबर्स, टू आर टाइप के numbers there exist, there exist, definition क्या था हमारे पास, n by two, n by two is equal to, मतलब हमारे पास ऐसे करेंगे n by two is equal to two r, तो n is equal to four r. ठीक है, there exist, uh, four r belonging to domain, belonging to domain such that such that f of four r is equal to कितना हो जाएगा हमारे पास, f of four r is equal to four r divide by two is equal to कितना, टू आर। यानी कि टू आर टाइप के जो नंबर्स होंगे हमारे पास यहाँ पे, ये two r plus one type के तो नंबर्स हमारे पास इससे जुड़े हैं हमारे पास, टू आर टाइप के जो नंबर्स होंगे यानी कि जो इवन नंबर्स होंगे, जो टू आर टाइप के नंबर्स होंगे वो किससे जुड़ेंगे हमारे पास, फोर आर से जुड़ेंगे, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि आर इक्वल टू वन, अगर टू को देखा जाए कि टू किससे जुड़ेगा तो टू किससे जुड़ रहा होगा हमारे पास, फोर से जुड़ रहा होगा, और टू आर, और फोर किससे जुड़ेगा हमारे पास, तो फोर जो है वो एट से जुड़ेगा हमारे पास, इस तरीके से, ठीक है। तो हमारे पास फाइनली बना कैसा, बना हमारे पास कुछ इस तरीके से, one two three four five six seven eight, इस तरीके से आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। यहाँ पे one two three four five six seven eight, तो उसने तो पहले ही देखा था, हमने देखा था कि वन और टू पे वैल्यू क्या आ रहा था, सेम आ रहा था, तो वन और टू पे तो हमारे पास यही आ जाएगा, इसलिए ये मैनी वन हुआ था, ठीक है। थ्री पे कितना आ जाएगा, थ्री हमारे पास ऑड है, तो थ्री वाले पे कितना आ जाएगा, three plus one by two कितना आ जाएगा हमारे पास, टू आ जाएगा, ठीक है। हम्म, और फोर, थ्री किससे जुड़ रहा होगा हमारे पास, मतलब फोर किससे जुड़ेगा, फोर जुड़ेगा टू से, फोर जो होगा वो भी हमारे किस किससे जुड़ेगा, टू से जुड़ेगा। फाइव किससे जुड़ेगा, five plus one by two, three से जुड़ेगा, ठीक है। और सिक्स किससे जुड़ेगा हमारे पास, सिक्स भी थ्री से जुड़ेगा हमारे पास। तो हमारे पास क्या आया था, हमारे पास जितने टू आर टाइप के नंबर्स थे वो किससे जुड़ेंगे, फोर आर से जुड़ेंगे। जितने टू आर टाइप के यानी कि इवन नंबर्स थे वो किससे जुड़ेंगे हमारे पास, यहाँ से टू आर टाइप के नंबर्स जो हैं वो किससे जुड़ रहे हैं हमारे पास, फोर से जुड़ रहे हैं। एक मिनट रुक जाओगे, N plus one by two, अगर एन हमारे पास क्या है, ऑड है, और अगर एन इवन है तो हमारे पास कितना था, एन बाई टू। ओके, तो टू किससे जुड़ेगा, वन से जुड़ेगा, फोर किससे जुड़ेगा, टू से जुड़ेगा, थ्री किससे जुड़ेगा, थ्री प्लस वन। अच्छा, एक्चुअली यहाँ से इवन जो है ना वो दोनों साइड से आ सकता है, इवन जो है हमारे पास वो दोनों साइड से आ सकता है, यहाँ से भी आ सकता है, यहाँ से भी आ सकता है। तो ठीक है, उससे कोई लेना देना नहीं है हमारे पास। हम लोग एक निकाल लिए हैं कि टू आर जो होगा वो फोर आर से जुड़ेगा, ठीक है, किसी और से भी जुड़ सकता है, बट फोर आर तो अवेलेबल है ही उसके पास, ठीक है। टू आर जो है वो फोर आर से तो जुड़ेगा ही जुड़ेगा, और हर एक टू आर प्लस वन के लिए, हर एक टू आर प्लस वन के लिए एक तो अवेलेबल है ही, इससे ज़्यादा अवेलेबल हो चलेगा, ठीक है। तो हर एक टू आर प्लस वन के लिए एक अवेलेबल है, ठीक है, और हर एक टू आर के लिए भी एक अवेलेबल है यहाँ पे हमारे पास, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे दो ही टाइप के नंबर्स ऐसे हो ही भी सकते थे, टू आर प्लस वन के हो सकते थे और टू आर के हो सकते थे। तो टू आर के लिए भी कोई ना कोई अवेलेबल है, टू आर प्लस वन के लिए भी कोई ना कोई अवेलेबल है। यहाँ से हमें एरो डायग्राम बना के पता चला कि टू आर के लिए सिर्फ फोर आर ही नहीं और भी अवेलेबल होंगे हमारे पास, ठीक है ना, वो यहाँ से हमारे पास पता चल जाएगा।
ठीक है, बस हमें ये देखना था कि यहाँ पे सारे के सारे जो हैं वो मतलब कि किसी न किसी के इमेज हो जाएंगे क्या, तो हाँ हो जाएंगे हमारे पास। सो सबका आ चुका है कि टू आर टाइप के नंबर्स जो होंगे वो four R type, four R के इमेज होंगे हमारे पास, और टू आर प्लस वन जो है वो फोर आर प्लस वन के इमेज होंगे हमारे पास। ओके, तो इससे क्या हो गया हमारे पास, ये फंक्शन ऑन टू हो गया, ऑन टू फंक्शन हो गया। तो यहाँ से भी आ जाएगा, मतलब एक बार और जब करेंगे ना टू आर के बराबर यहाँ से इस तरीके से, तो four R minus one, four R minus one जो होगा ना वो भी हमारे पास टू आर टाइप के नंबर से जुड़ेगा। हम्म, जो हमारे पास जो टू आर टाइप के नंबर्स हैं ना वो four R type, four R minus one type के नंबर से भी जुड़ेंगे। तो आर का वैल्यू जब वन लेंगे हम लोग तो यहाँ से थ्री आ जाएगा हमारे पास, तो टू जो होगा वो थ्री से भी जुड़ेगा। तो ये कुछ ऐसा हो गया कि ये फोर आर टाइप के नंबर से भी जुड़ रहा है और four R minus one type के नंबर से भी जुड़ रहा है। वैसे ही ऊपर वाले को ले सकते हैं हम लोग कि जो ऑड नंबर्स हैं हमारे पास, जो ऑड नंबर्स हैं वो किस किस से जुड़ जाएंगे हमारे पास। ऑड नंबर्स कौन सा आया था हमारे पास, हाँ ठीक है, आई होप आप समझ में आ गया होगा। ये जैसे देख लो कि ये हमारे पास जितने इवन नंबर्स होंगे वो किससे किससे जुड़ जाएंगे हमारे पास, दो दो से जुड़ जाएंगे। ठीक है, जैसे यहाँ पे हमारे पास ऑड नंबर्स जो हैं, जो हमारे पास ये ऑड नंबर्स आ रहे हैं वो किस किस से जुड़ रहे हैं, एक तो ऑड नंबर भी अपने डबल वाले से जुड़ रहा है, ऑड नंबर भी। तो ऑड नंबर में हमारे पास क्या आया था, ये आया था इस तरीके से। इसका मतलब क्या था, n by two is equal to two R plus one लिया था हमने, तो ये कितना रहेगा, n is equal to four R plus two, four R plus two से जुड़ेगा हमारे पास। ठीक है, जो भी ऑड नंबर्स होंगे, तो जो ऑड नंबर्स हैं टू आर प्लस वन वो किससे जुड़ रहे हैं, फोर आर प्लस वन से भी और फोर आर प्लस टू से भी, दोनों का इमेज। जैसे मान लेते हैं कि हम आर का वैल्यू थ्री ले लेते हैं, यहाँ पे आर का वैल्यू वन ले लेते हैं, तो आर का वैल्यू वन लेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। अब थ्री किससे जुड़ेगा, आर का वैल्यू वन लेंगे तो हम लोग यहाँ से हमारे पास फाइव आ जाएगा और यहाँ से हमारे पास सिक्स आ जाएगा। हाँ ठीक है, अब हो गया, सही है कि टू आर टाइप के जो नंबर्स होंगे हमारे पास वो किससे जुड़ेंगे, फोर आर माइनस वन और फोर आर से, और टू आर प्लस वन जो होंगे वो इससे जुड़ेंगे। ठीक है, बट एक ही एनफ था हमारे लिए, हमारे पास हमें बस ये दिखा देना था कि हर एक का जो एक प्री इमेज तो होगा ही होगा, एक होगा, बस एक ही एनफ है हमारे पास। अब यहाँ पे है क्या, ये मैनी वन फंक्शन है, तो हर एक एलिमेंट जो है एक्चुअली दो दो से जुड़ रहा है, मतलब हर एक एलिमेंट का दो दो प्री इमेज है। ठीक है, तो वो पहली बार में नहीं आया था, चलो अब आ गया हमारा। नेक्स्ट देख लेते हैं हम लोग। नेक्स्ट हमारे पास लेट ए बिलोंग, ले A is equal to R minus three. ठीक है, टेन क्वेश्चन कह रहा है let A is equal to R minus three, यानी कि सब कुछ है, माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक है, बस थ्री नहीं है। ठीक है, और बी क्या कह रहा है हमारे पास, B is equal to R minus one, सब कुछ है बस वन नहीं है हमारे पास। ठीक है, consider function f from A to be defined by f x equal to x minus two divide by x minus three.
F x equal to x minus two divide by कितना, एक्स माइनस थ्री, ठीक है, ये है हमारे पास। अब पूछा है कि क्या वन वन ऑन टू है क्या, ठीक है। तो पहले तरीके शुरू करते हैं। पहला देखते हैं कि ये देखो डिफाइंड किससे हमारे पास, f defined from A to B, इस तरीके से डिफाइंड है। तो ए जो है वो हमारे पास क्या हुआ, डोमेन। और डोमेन क्या होता है हमारे पास, डोमेन होता है values of x, set of values of x, set of values of x for which, for which the given function is defined, the given function is what defined, ठीक है ना, जहाँ पे कि गिवन फंक्शन क्या हो, डिफाइंड हो, वो होता है हमारे पास। तो ये डिफाइंड कहाँ पे नहीं है, थ्री पे नहीं है, ठीक है। थ्री पे क्यों नहीं है, क्योंकि थ्री भी रखेंगे तो हमारे पास नीचे में क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और किसी भी डिनोमिनेटर में जीरो जो होता है वो नॉट डिफाइंड होता है हमारे पास, इसलिए आर में से उसने क्या किया है, थ्री को घटा दिया है, ठीक है। ये होगा हमारे पास कोडोमेन, कोडोमेन, ठीक है। अच्छा, बी जो है उसने बोला है ना कि बी आर में से उसमें वन घटा दिया है, ठीक है। अब यहाँ से वन क्यों घटाया है, तो आप यहाँ से देख सकते हो कि वन जो होगा ना ये कभी वन हो ही नहीं सकता है, करके देख लो, x minus two divide by x minus three क्या वन के बराबर हो सकता है, तो यहाँ से आ जाएगा x minus two is equal to x minus three, x x cancel out हो गया हमारे पास, दिस दिस, तो टू का वैल्यू थ्री के बराबर आ जाएगा, जो कि हमें पता है कि पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो इसलिए हमारे पास वन जो होगा वो भी नहीं आ सकता है। तो अभी चलते हैं वन वन और ऑन टू पता करते हैं, वन वन के बारे में पता करते हैं। तो वन वन के लिए हम लोग क्या शुरू करेंगे, f of x one equal to f of x two, ठीक है। तो कितना है हमारे पास, x minus two divide by x minus three है, x minus two divide by x minus three, तो x one minus two divide by x one minus three is equal to x two minus two divide by x two minus three. Cross multiply कर देते हैं, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो x one x two minus two x two minus three x one plus six, एक ही बार में कर दिया, इज इक्वल टू इधर से भी आ जाएगा हमारे पास x one x two minus two x one minus three x two और प्लस कितना सिक्स। अब x one x two x one x two तो चला गया हमारे पास, सिक्स और सिक्स चला गया हमारे पास। अब ये थ्री एक्स वन उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो हमारे पास आ जाएगा एक्स वन, और ये एक्स टू इधर आ जाएगा हमारे पास तो आ जाएगा ये एक्स टू। तो एक्स वन किसके बराबर आ गया हमारे पास, एक्स टू के बराबर। तो फंक्शन क्या हो जाएगा, वन वन फंक्शन। ओके, ये तो वन वन हो गया हमारे पास। अब ऑन टू की बात करते हैं, तो ऑन टू के लिए हमें क्या चाहिए, देखो एक तो जो एन सी ई आर टी करता है उस तरीके से बता देते हैं कि ये क्या है, x minus two divide by x minus three, ठीक है। तो हमारे पास क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो x y minus three y is equal to कितना आ जाएगा हमारे पास, एक्स माइनस टू, ठीक है।
हाँ हमें क्या निकालना है actually x in terms of y निकालना है, तो कितना हो जाएगा x y minus x is equal to ये हो जाएगा हमारे पास थ्री वाई माइनस टू, ठीक है। तो x को बाहर निकाला जाए तो y minus one is equal to three y minus two, तो x इक्वल टू कितना आ जाएगा हमारे पास three y minus two divide by कितना आ जाएगा y माइनस वन। तो y क्या नहीं हो सकता है, y जो है वो वन नहीं हो सकता, वन के अलावा कुछ भी हो सकता है हमारे पास। Y वन नहीं हो सकता, वन क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि वन पे ये फिर नॉट डिफाइंड हो जाएगा, वन पे क्या हो जाएगा फिर ये नॉट डिफाइंड हो जाएगा, तो वन नहीं हो सकता है, बाकी सब कुछ चलेगा, बाकी सब कुछ जो है वो क्या होगा चलेगा, उसमें हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो y जो है हमारे पास वन नहीं हो सकता है, तो y हो क्या सकता है फिर, तो y क्या आ जाएगा हमारे पास बिलोंग्स टू आर माइनस क्या वन, सब कुछ चलेगा, सिर्फ वन नहीं चलेगा हमारे पास। तो यहाँ से हम लोग कह सकते हैं कि ये तो हमारे पास कोडोमेन के बराबर है, ये तो हमारे पास क्या हुआ रेंज हुआ, y क्या होता है रेंज होता है, तो रेंज यहाँ से आ गया हमारे पास किसके बराबर, कोडोमेन के बराबर, रेंज कोडोमेन के बराबर आ गया तो हमारे पास क्या हो जाएगा ये ऑन टू फंक्शन हो जाएगा, ठीक है। अच्छा और भी तरीके थे हमारे पास, तो क्या दे के रखा है y is equal to x minus two divide by कितना है एक्स माइनस थ्री, ठीक है, ये दे के रखा है। हम्म, तो यहाँ से हम इसको ऐसे कर सकते थे, इसको ऊपर वाले को क्या लिख लेते हैं x minus three plus one लिख ले, चलेगा, x minus three plus one लिख लिया जाए तो चलेगा, अभी भी वही लिखा हुआ है, और डिवाइड बाई कितना हो जाएगा एक्स माइनस थ्री, ठीक है। तो this one will be equal to what x minus three divide by x minus three और प्लस प्लस क्या हो जाएगा हमारे पास वन अपॉन कितना एक्स माइनस थ्री, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास वन, ठीक है, और प्लस हो जाएगा हमारे पास one upon x minus three. अब ये वाला जो पार्ट है one upon x minus three, one upon x minus three, ये मतलब देखो ये सब कुछ आ जाएगा, ये सब कुछ आ जाएगा, बस ये वन नहीं हो पाएगा। जो y है ना, y is equal to क्या हो गया वन प्लस समथिंग, तो वन प्लस समथिंग y हमारे पास वन कब होगा, y वन कब हो सकता है जब हमारे पास ये वाला पार्ट जो है, ये वाला पार्ट वो जीरो हो जाता, ठीक है। अब ये हमें पता है कि ये तो जीरो हो नहीं सकता है, ये एट एनी कॉस्ट जीरो तो नहीं होगा, ठीक है। अब कोई कहेगा कि वन अपॉन इन्फिनिटी जो होता है वो जीरो होता है, नहीं जीरो नहीं होता है, जीरो टेंडिंग होता है, वो जीरो होगा, बहुत छोटा नंबर होगा, बट एग्जैक्टली जीरो नहीं होगा। तो यहाँ से देख सकते हैं कि हमारे पास क्या नहीं हो सकता है वन, वाई क्या नहीं हो सकता है, वाई वन नहीं हो सकता है क्योंकि ये जीरो नहीं हो सकता हमारे पास। तो y सिर्फ वन नहीं हो सकता है, उसके अलावा जितने सारे नंबर्स हैं ना वो सारे के सारे आ जाएंगे हमारे पास, ठीक है, जितने सारे नंबर्स हैं वो सारे के सारे आ जाएंगे। तो y सिर्फ वन नहीं हो सकता है, तो y का रेंज क्या हो जाएगा हमारे पास, y belongs to r, सब कुछ चलेगा, माइनस क्या हो जाएगा हमारे पास वन हो जाएगा, ठीक है। Y जो है वो सिर्फ वन नहीं हो सकता है, वन तभी हो सकता था जब ये हमारे पास क्या हो जाता, जीरो हो जाता। तो ये एक और तरीका है हमारे पास इसको पता करने का, ठीक है।
चलो नेक्स्ट करते हैं फिर। <clears throat> नेक्स्ट हमारे पास f defined from R to R, f x is equal to x to the power four, choose the correct answer. ये f x equal to x square के तरीके से हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। एफ एक्स इक्वल टू कितना दे के रखा है, x to the power four, ठीक है, और डिफाइंड कहाँ से है, आर से आर तक, f defined from R to R, इसमें डिफाइंड है हमारे पास। तो ये पहले के तरीके से ही बिल्कुल कर सकते हैं, स्क्वायर वाला जैसे किया था कि f of x one equal to क्या हो जाएगा हमारे पास, एफ ऑफ एक्स टू, ठीक है। F of x one equal to x two करेंगे तो x one to the power four equal to x to the power four करेंगे, सॉल्व वगैरह करेंगे जो भी होगा, ठीक है। तो यहाँ से x one equal to plus minus x two आ जाएगा हमारे पास, x one equal to plus minus x two, इसलिए क्या हो जाएगा, ये मैनी वन हो जाएगा, ठीक है। और अगर ऑन टू की बात करें तो f x equal to x to the power four है हमारे पास। अब ये क्या है, एक्स के पावर इवन है, एक्स के पावर जो है वो इवन है, तो हमारे पास रेंज जो होगा, रेंज जो होगा वो क्या आ जाएगा हमारे पास, जीरो से लेकर इन्फिनिटी तक, क्योंकि ऑड नंबर कोई, सॉरी निगेटिव नंबर तो कोई आएगा ही नहीं ना। ये क्या है हमारे पास, एक पॉजिटिव नंबर है, ठीक है, ये पॉजिटिव नंबर है, इसका पावर एक्सपोनेंट जो है वो इवन है, तो माइनस टू रखेंगे तो भी हमारे पास पॉजिटिव ही देगा, ठीक है, और टू रखेंगे तो भी हमारे पास क्या मिलेगा, पॉजिटिव ही मिलेगा। इधर निगेटिव हमें कुछ मिलेगा ही नहीं, मतलब ये x to the power four वाला जो मशीन है, ठीक है, इसमें कुछ भी डाल दें, कुछ भी डाल दें, यहाँ से हमारे पास सिर्फ पॉजिटिव नंबर्स ही मिलेंगे, पॉजिटिव नंबर्स और क्या मिलेगा, ज़ीरो मिलेगा, ठीक है, इसके अलावा और कुछ नहीं मिलेगा, तो निगेटिव नहीं मिलेगा। तो रेंज क्या हो जाएगा, रेंज हो जाएगा हमारे पास जीरो से इन्फिनिटी। और कोडोमेन उसने क्या दे के रखा है, कोडोमेन तो दे के रखा है आर, कोडोमेन जो है वो तो हमारे पास कितना है, आर है, तो क्या रेंज कोडोमेन के बराबर है, नहीं, रेंज जो है वो कोडोमेन के बराबर नहीं है, कोडोमेन के बराबर नहीं है, तो क्या हो जाएगा हमारे पास, इनटू Functions हो जाएगा, यानी कि ये हमारे पास एक बाइजेक्टिव Functions नहीं है। ओके, नेक्स्ट हम देख लेते हैं, let f defined from R to R defined by f x equal to three x, ठीक है, ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर बारह, एफ आर टू आर और एफ एक्स इक्वल टू कितना है हमारे पास, थ्री एक्स है, ठीक है। अब अगेन सब कुछ अब तो बहुत बार हम लोग कर चुके हैं, f of x one equal to f of x two से शुरू करेंगे one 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 two one one many one के लिए, तो ये कितना हो जाएगा, three x one equal to कितना, three x two, three three चला गया हमारे पास, तो एक्स वन बराबर एक्स टू आ गया, तो ये तो हमारे पास क्या हो जाएगा, वन वन हो जाएगा, ठीक है। अब हमारे पास डोमेन कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, एक्स जो है वो माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक जा रहा है, आर है तो, तो थ्री एक्स कहाँ से कहाँ तक चला जाएगा, तो थ्री एक्स माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक अगेन जाएगा। अब थ्री एक्स क्या है, थ्री एक्स तो वाई है हमारे पास, माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी, और वाई क्या होता है, रेंज होता है, तो रेंज क्या हो जाएगा हमारे पास, रेंज कहाँ से कहाँ तक चला जाएगा, सॉरी माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी। इस पर कभी क्लोज नहीं हम लोग लगाते हैं, क्लोज इसलिए नहीं लगाते हैं क्योंकि ये अटेनेबल नहीं है हमारे पास, ठीक है ना। अब क्लोज ब्रैकेट लगा देने का मतलब इलेवंथ क्लास में हमने पढ़ा था कि उस नंबर को अटेन किया जा रहा है, उसको इंक्लूड किया जाएगा, तो इन्फिनिटी को इंक्लूड नहीं कर सकते ना, क्योंकि इन्फिनिटी कोई नंबर है ही नहीं। तो रेंज क्या हो जाएगा हमारे पास, माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी, और हमारा जो कोडोमेन उसने दे के रखा है, कोडोमेन वो दे के रखा है आर, यानी कि वो भी क्या है हमारे पास, माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी। तो क्या रेंज कोडोमेन के बराबर है, डेफिनेटली है, रेंज इज इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारे पास, कोडोमेन। अब रेंज कोडोमेन के बराबर है तो क्या हो जाएगा, ऑन टू हो जाएगा। तो वन वन भी हो गया, ऑन टू भी हो गया, तो बाइजेक्टिव फंक्शन हो जाएगा, बाइजेक्टिव फंक्शन हो जाएगा। ग्राफिकली करते तो और भी ईजी हो जाता, ठीक है। दिया क्या था, f x equal to three x, तो कुछ इस तरीके का ग्राफ बन जाता हमारे पास, ठीक है। तो यहाँ से ग्राफिकली हम लोग, मतलब ये हमारे पास उसमें काम आ सकता है, अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं उसमें काम आ सकता है हमारे पास, ठीक है। कि ये क्या है हमारे पास, ये अगर कोई भी हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे तो देखेंगे कितनी जगह कट कर रहा है, सिर्फ एक ही जगह पे कट कर रहा है, ठीक है, सिर्फ एक ही जगह पे कट कर रहा है। तो क्या होगा हमारे पास, ये वन वन होगा, ठीक है। और ऑन टू की बात करें तो रेंज कहाँ से कहाँ तक दे देगा हमारे पास, ग्राफ कहाँ से कहाँ तक है, इधर पूरा का पूरा, इधर इधर पूरा ऐसे चलते जाएगा हमारे पास। तो ग्राफ का मतलब वाई एक्सिस पे कौन सा पार्ट कवर हो जाएगा, इधर से कोई भी पार्ट उठाया जाए, यहाँ पे ग्राफ अवेलेबल है, ग्राफ अवेलेबल है तो यहाँ पे वाई वैल्यू दे देगा हमें, ठीक है। ये कुछ ऐसा हुआ कि x का वैल्यू मान लेते हैं कि हम माइनस का टू लेते हैं, x का वैल्यू माइनस टू रखोगे तो y का वैल्यू कितना आ जाएगा, माइनस का सिक्स, तो माइनस का सिक्स ऐसे कुछ। तो जो भी डालेंगे यहाँ पे कुछ ना कुछ वैल्यू हमें मिलते जाएगा, कुछ ना कुछ वैल्यू मिलते जाएगा, मिलते जाएगा, मिलते जाएगा, मिलते ही जाएगा। तो ये सारे के सारे पॉइंट्स जो है ना वो कवर हो जाएंगे हमारे पास, ये सारे के सारे पॉइंट्स जो हैं वाई एक्सिस पे वो कवर हो जाएंगे। तो हमारे पास कहाँ से कहाँ तक कवर हुआ, y, y belongs to minus infinity से लेके कहाँ तक, इन्फिनिटी तक। तो रेंज हो गया हमारे पास, और यही कोडोमेन के बराबर है हमारे पास, तो कोडोमेन बराबर है तो ऑन टू हो जाएगा हमारे पास, range is equal to codomain. Okay, thank you. और इसका पीडीएफ हम डिस्क्रिप्शन लिंक पे डाल देंगे। Thank you.